दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Exams with MS YouTube channel पर। और आज के इस वीडियो में हम लाए हैं इंग्लिश का प्रश्न पत्र। दोस्तों, अंग्रेज़ी का जो प्रश्न पत्र था 2019 में पूछे, पूछा गया था यूपी बोर्ड के, और 70 नंबर का पेपर था और तीन घंटा पंद्रह मिनट मिलते हैं आपको इसको सॉल्व करने के लिए। तो फटाफट हम देख लेते हैं अपने इस पेपर को, और ये पेपर एक मॉडल पेपर की तरह काम करेगा। मॉडल पेपर यानी कि प्रतिदर्श प्रश्न पत्र की तरह काम करेगा यूपी बोर्ड 2020 में जो विद्यार्थी परीक्षा देंगे उनके लिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों। निर्देश हमें पता ही है कि निर्देश दिए गए हैं कि 15 मिनट जो एक्स्ट्रा दिए गए हैं वो वो हमारा पेपर पढ़ने के लिए दिए गए हैं। तो बाकी सब इंस्ट्रक्शन यहाँ पे पेपर सॉल्व करने के लिए यहाँ पर दिए गए हैं। आपको यहाँ पर देख लेना चाहिए कि जो पहला इंस्ट्रक्शन है वो कि this question paper is divided into two section A and B. तो प्रश्न पत्र के दो खंड हैं, ए और बी। दूसरा है इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन कि all questions from the two sections are compulsory, यानी कि दोनों खंडों के सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। तीसरा है हमारा marks are indicated against each question, जो उनके जो प्रश्नों के नंबर हैं वो उनके सामने लिखे हुए हैं। और जो हमारा लास्ट इंस्ट्रक्शन है वो ये है कि read the question very carefully before you started you start answering them. तो प्रश्नों का उत्तर देने से पहले आप उसको ठीक से पढ़ लो। तो हम दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाएंगे। तो सेक्शन ए स्टार्ट हो जाता है यहाँ पे। तो सेक्शन ए और बी दो हैं। तो सेक्शन ए में कौन सा पहला प्रश्न है दोस्तों? Read the following passage and answer the question given below. दोस्तों यहाँ पर आपको इस दिए गए पैसेज को पढ़ना है। ये जो पैसेज इतना दिया गया है इस पैसेज को पूरे पूरे पैसेज को पढ़ना है और नीचे दिए गए प्रश्नों के आपको उत्तर लिखना है। तो ये दोस्तों यहाँ पर दो प्रश्न आपको दिए गए हैं, पैसेज पढ़ लो और इन दो प्रश्नों के उत्तर लिखो। दूसरा क्वेश्चन हमारा स्टार्ट हो जाता है दोस्तों। तो दूसरा प्रश्न क्या है कि answer any one of the following question in about साठ सिक्सटी वर्ड्स, यानी कि साठ शब्दों में प्रश्नों का आपको उत्तर देना है। ये दो प्रश्न है, किसी एक का आपको उत्तर देना है, या तो ए का या बी का। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा तीसरा क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है? तीसरा क्वेश्चन कहता है answer any two of the following question in about twenty five words. तीन में से दो क्वेश्चन को का उत्तर आपको पच्चीस शब्दों में देना है और इसके लिए आपको चार अंक देंगे, यानी कि प्रत्येक प्रश्न दो अंक का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है match the word list A with the with their meanings in list B. उन मीनिंगों को आपको मिलान करना है लिस्ट ए से लिस्ट बी का, जिनका मायने समान हो, यानी कि जिनका मतलब सेम हो, मिलती जुलती मीनिंग्स को आपको मैच करना है। इसके लिए आपको हर मैच के लिए एक नंबर मिलेगा, यानी कि ये चार नंबर का प्रश्न है। दोस्तों पांचवा जो प्रश्न है, पांचवा प्रश्न है हमारा, कविताएं यहाँ से स्टार्ट हो गई। Read the following lines of poetry and answer the questions given below. इस कविता को आपको पढ़ना है और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर लिखना है। हर एक प्रश्न दो अंक का है।
अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ते हैं तो आपको छठा प्रश्न मिलता है, give the central idea, give the central idea of any one of the following poems, यानी कि द साम ऑफ लाइफ और द विलेज सॉन्ग में से आपको किसी एक का सेंट्रल आइडिया यानी कि उस कविता का केंद्रीय भाव लिखना है। अथवा में क्या है, या तो आप सेंट्रल आइडिया लिखो या फिर write four lines from one of the poems in your text book, do not copy out the lines given in this question paper. अपने किताब की किसी कविता की चार लाइनें लिखिए, लेकिन वो कविता आपके इस प्रश्न पत्र में ना आई हो। अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे जो हमारा सातवां प्रश्न है, सातवां प्रश्न क्या कहता है? सातवां प्रश्न दोस्तों कहता है कि answer any two of the following questions about twenty five words. जो ये तीन प्रश्न हैं इसमें में से किसी दो प्रश्नों के उत्तर आपको 25 शब्दों में देने हैं और इसके लिए आपको टोटल चार अंक मिलेंगे, यानी कि हर एक प्रश्न पर दो अंक दिए जाएंगे। आठवां प्रश्न दोस्तों कहता है, आठवां प्रश्न हमारा कहता है कि point out the true and false, यानी कि सही गलत आपको बताना है, कौन सा वाक्य सही है और कौन सा वाक्य गलत है। तो यहाँ पे ए बी सी डी चार वाक्य दिए गए हुए हैं, आपको बताना है कि अपने आपने जो चैप्टर पढ़े होंगे उसके हिसाब से आपको ये बताना है कि कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स। जो ट्रू है यानी कि सत्य है उसके आगे आपको टी और जो फॉल्स है उसके आगे आपको एफ अंकित करना होगा। इसके लिए आपको दोस्तों चार अंक मिलेंगे। नवा प्रश्न क्या कहता है दोस्तों? नवा प्रश्न कहता है कि select most suitable alternative to complete the following statements. आपको अपने पाठ्य पुस्तक में जो आपने पाठ पढ़े हैं, जो इंग्लिश में चैप्टर पढ़े हैं, प्रोज पोएट्री वगैरह, तो उसमें जो आपने चैप्टर पढ़े हैं उसके हिसाब से आपको फिलिंग द ब्लैंक्स करना है। तो यहाँ पर ए प्रश्न यहाँ पे था, फिर बी है आपका, फिर सी है, इसी तरह से यहाँ पे देख सकते हैं आपकी ये बी है, एडिसन वाज फाउंड ऑफ, ठीक है। सी है the guilty, the guilty trembled before Vikramaditya because, तो जो सुटेबल हो आपको इस रिक्त स्थान में भर देना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसी तरह से डी यहाँ पर था। अब यहाँ पे सेक्शन ए जो था हमारा, सेक्शन ए जो था वो समाप्त हो जाता है और यहाँ से हमारा सेक्शन बी यानी कि ग्रामर वाला पोर्शन स्टार्ट होता है। तो ग्रामर में क्या क्या है, do as indicated against each of the following statements. तो यहाँ पर देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है him give eat to something please, frame a correct sentence by reordering the words, यानी कि ये अशुद्ध वाक्य है, इसको आपको शुद्ध बनाना है, इसके लिए आपको दो अंक मिलेंगे। दूसरा है people always admire the freedom fighters, इसको आपको चेंज करना है पैसिव वॉइस में। ये ब्रैकेट में जो निर्देश दिए गए हैं उसी वाक्य में आपको इसको परिवर्तित करना होगा।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जो हमारा आगे अगला प्रश्न है वो है Kanak said to him will the teacher not teach us today. इसको आपको करना है इनडायरेक्ट स्पीच में। और चौथा है हमारा माय ब्रदर हैज़, और बाद में रिक्त स्थान है हिज न्यू बुक्स। तो यहाँ पर आपको use the correct form of verb bring, तो ब्रिंग का जो सही फॉर्म है वो आपको यहाँ पे भरना है। प्रत्येक प्रश्न दो अंक का था। दोस्तों ग्यारहवा प्रश्न हमारा क्या है? ग्यारहवा प्रश्न है कि choose the correct preposition from one given below the sentence to fill in the blanks. तो यहाँ पर इस सेंटेंस में आपको जो सही प्रीपोजिशन है वो भरना है। दूसरा क्या कहता है, बी वाला कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस, इसको आपको कंप्लीट करना है। सी कहता है complete the spellings of the following words, तो यहाँ पे आपको स्पेलिंग कंप्लीट करनी है। डी वाला क्वेश्चन क्या कहता है, इसमें आपको स्पेलिंग्स कंप्लीट करनी है। डी वाला कहता है punctuate the following using capital letters whenever necessary, जहां आवश्यक हो। कैपिटल यानी कि जो बड़े शब्द होते हैं, एक होते हैं कैपिटल मीन कैपिटल वर्ड्स, एक होते हैं स्मॉल वर्ड्स। तो कैपिटल वर्ड्स का यूज़ करते हुए आपको ये जो वाक्य दिया हुआ है इसको सही करना है। दोस्तों बारहवां क्वेश्चन हमारा अनुवाद का आ जाता है, तो ये एक स्टोरी होगी या अनुवाद कह लें या ट्रांसलेशन कह लें। तो translate the following into English, इसको आपको इंग्लिश में परिवर्तित करना है। तो इंग्लिश में आपको इसको परिवर्तित करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कुछ भी है आप पढ़ लो और उसको परिवर्तित करो। इसके लिए आपको चार अंक मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो तेरहवा क्वेश्चन है दोस्तों, तेरहवा प्रश्न कहता है कि write an application to the principal of your will your college requesting him to grant leave of absence for three days on account of your illness. तो अपनी बीमारी के चलते आप अपने कॉलेज के प्रधानाचार्य को एक प्रश्न, एक प्रार्थना पत्र लिखिए जिसमें आपने तीन दिन की छुट्टी की मांग, मांग की हो। अपना रोल नंबर और नाम वगैरह नहीं डालना है, उसमें आपको एक्स वाई जेड लिखना है। अथवा में क्या है दोस्तों, write a letter to your friend, अपने दोस्त को एक पत्र लिखिए, अपने मित्र को एक पत्र लिखिए। To attend your brother marriage ceremony, अपने भाई की जो विवाह समारोह है उसमें बुलाने के लिए अपने दोस्त को आप एक पत्र लिखिए। इसमें भी आपको अपना नाम, रोल नंबर और एड्रेस नहीं लिखना है, इसमें बस आपको एक्स वाई जेड करके छोड़ देना है। दोस्तों फोर्टीन नंबर का जो प्रश्न है वो क्या कहता है, वो कहता है write a composition of any of the two topics in about sixty words, points are given below each topic to develop the composition. तो दोस्तों यहाँ पर आपको निबंध लिखना है और इसके लिए आपको छः नंबर दिए जाएँगे और जो निबंध है उसकी हेडिंग्स उन्होंने दे रखी हैं। जैसे एक गुड टीचर पर आप निबंध लिखोगे तो आपको इन हेडिंग्स पर लिखना होगा कि उनका नाम क्या है, क्लास क्या है और वो क्या पढ़ाते हैं और उनकी ड्रेस कैसी है, उनकी क्वालिफिकेशन क्या है और उनका व्यवहार कैसा है, उनकी आदतें क्या हैं और फिर आप निष्कर्ष लिखोगे। इसी तरह से यहाँ पर एक टॉपिक दिया हुआ है एन इंडियन फेस्टिवल, यानी कि एक भारतीय त्यौहार। तो पहले सबसे इंट्रोडक्शन, परिचय दो उस त्यौहार का, फिर टाइम ऑफ इट्स सेलिब्रेशन, फिर उसका टाइम बताओ कि कब सेलिब्रेट किया जाता है, प्रिपरेशन फॉर द फेस्टिवल, उसकी क्या तैयारियाँ होती हैं, हाउ इट इज़ सेलिब्रेटेड, ये कैसे मनाया जाता है, और फिर निष्कर्ष आप लिख सकते हैं। तो छः नंबर का ये प्रश्न है निबंध का दोस्तों। तो दोस्तों हमारा जो तीसरा निबंध है, तीसरा निबंध है वो है कि a trip और a trip to a historical place, place एक ऐतिहासिक जगह पर आपका भ्रमण। तो यहाँ पर ये हेडिंग दी गई हुई है, आपको ये लिखना है। नाम बताइए और उसकी सिचुएशन क्या है, डिस्क्रिप्शन थोड़ा विवरण दीजिए और उसका महत्व क्या है, उसके लाभ क्या हुए जो आपने भ्रमण किया, और फिर निष्कर्ष। दोस्तों हमारा जो फिफ्टींथ क्वेश्चन है वो है read the following passage carefully. आपको दिया गया पैसेज ध्यान से पढ़ना है और answer the set there on, और नीचे लिखे हुए प्रश्न होंगे उनका आपको उत्तर देना होगा। तो ये पूरा पैसेज है, आप इसको ध्यान से पढ़िए और इससे संबंधित प्रश्नों के दोस्तों उत्तर आपको लिखने होंगे। तो यहाँ पर ये पैसेज है, आप आराम के साथ पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों जो हमारे प्रश्न हैं वो ये हैं कि why was the shopkeeper surprised और why did the man say to the shopkeeper. तो तीन और तीन यानी कि टोटल छः नंबर का ये पैसेज है। दोस्तों जब आप पैसेज पढ़ेंगे तो आपको इन दो प्रश्नों के उत्तर मिल जाएँगे। दोस्तों ये था हमारा पूरा इंग्लिश का पेपर और कक्षा 10 2019 में जैसा आया था। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा वीडियो ये पूरा, और आप, अ, 2020 की परीक्षा के लिए आप इसका यूज़ एक मॉडल प्रश्न पत्र की तरह कर पाएंगे। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Exams with MS के साथ इसी तरह से बने रहिए इंपॉर्टेंट वीडियोस, पेपर्स और ट्यूटोरियल्स के लिए। और अपना समय देने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching and listening me and good luck for your future. Thank you and bye bye.